अब तक दुनिया के सबसे छोटे देश के रूप में अंतराश्ट्रिय पट्चल पर वेटिकन सिटी को ही दरजा प्राप्त है लेकिन हमारी प्रित्वी पर एक देश ऐसा भी है जो दुनिया के सबसे छोटे देश की तरह जाना जाता है हाला कि अभी इसे वैधाने के दरजा प्राप्त नहीं है लेकिन इंटरनेट पर आपको इस देश के संबंद में कई रिपोर्ट पढ़ने को मिल जाएंगी आपको बता दे दुनिया में एक ऐसा देश भी है जहां सिर्फ 27 लोग रहते हैं इस देश की कुल जन संख्या सिर्फ 27 है इस देश का नाम है सीलंड यह देश इंगलेंड के पास बसा है इसे दूसरे वलबडवार के समय ब्रिटेन ने बनाया था यह इंगलेंड के सकोर्क समुदरी तट से लगभग दसकिमी दूर स्थित है सीलंड खंड डहर बन चुके समुदरी के लिए पर स्थित है हाला कि बाद में इसे खाली कर दिया क्यूंकि यहां जान का खत्रा बना रहता है हम आपको बताते हैं कि यहां किसका शासन था और कौन था यहां का राजा इस देख को माइक्रो नेशन कहा जाता है यहां पर हमेशा अलग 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 लोगों का कब जा रहा हाला कि 9 अक्टूबर 2012 को रोईग बेट्स नाम के शक्स ने खुद को सीलैंड का राजा घोशित किये था रोईग बेट्स की मृत्यू के बाद अब इस पर उनके बेटे माइकल का शासन है बता दें कि माइक्रो नेशन मतलब छोटा देश हाला कि सीलैंड को अभी तक अंतराश्ट्रेस तर पर मायता नहीं मिली मजे की बात तो यह है इस देश की अपनी करेंसी और स्टेम्ट टिकट भी है सीलैंड का ख्षेत रफल बहुत कम है ऐसे में इसके पास जीने का कोई साधन नहीं है लोगों को इसका पता पहली बार इंटरनाइट के जरी पता चला तो उन्होंने खूब डोनेशन दिया ताक कि इनका गुजारा हो सके